हेलो फ्रेंड, Triple A में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम tecoma plant के विषय में बात करेंगे और जानेंगे कि इस प्लांट की केयर कैसे की जाती है और इसका प्रोपगेशन कैसे होता है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। tecoma की बहुत सारी वेराइटीज होती है, जिनमें से कुछ प्लांट वाइन होते हैं, कुछ शॉर्ट ड्वार्फ वेराइटी के होते हैं। कुछ प्लांट बड़े आकार के होते हैं, अगर हम उन्हें ज़मीन पर लगाते हैं तो उनकी हाइट चार पाँच फीट तक हो जाती है। फूलों के रंग भी अलग अलग होते हैं, येलो, पिंक, ऑरेंज। ये एक पेरिनियल एवरग्रीन प्लांट है जिसमें फ्लावरिंग पूरे साल होती है। मेरे पास यहाँ दो प्लांट है, जिसमें से एक का कलर पिंक है और दूसरा ऑरेंज। दोनों छोटे-छोटे पॉट में लगे हुए हैं। ये tecoma की ड्वार्फ वेराइटी है। tecoma plant से पूरे साल फ्लावरिंग लेने के लिए हमें इसकी प्रूनिंग करनी होती है। फ्लावरिंग के बाद जब भी आपको लगे कि इसकी फ्लावरिंग कंप्लीट हो गई है, ब्रांच के ऊपर कोई फ्लावर नहीं है, तब इसकी हल्की फुल्की प्रूनिंग कर दें। प्रूनिंग करने से इस पर नए नए ब्रांचेज आते हैं और उन ब्रांचेज पर फिर दोबारा से फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। tecoma एक हार्डी प्लांट है, इसकी हमें बहुत कम केयर करनी होती है, लेकिन जब प्लांट में फ्लावरिंग होती है उस समय थोड़ी सी केयर इसकी बढ़ जाती है, जिससे हम अच्छी फ्लावरिंग ले सकें। फ्लावरिंग के टाइम इसमें रेगुलर वाटरिंग करें। रेगुलर वाटरिंग करने से फ्लावर ब्रांच के ऊपर लंबे समय तक बने रहते हैं और इनके कलर भी चमकीले होते हैं, जो देखने में बड़े सुंदर लगते हैं। अगर आप इस प्लांट को पॉट में लगाना चाहते हैं तो पोरस सॉइल बनाएं। पोरस सॉइल बनाने के लिए 60% गार्डन सॉइल में 20% कंपोस्ट मिला लें और 20% सैंड। बाद में पॉट में मंथ में एक बार एक मुट्ठी कोई भी कंपोस्ट आप इसमें डाल दें। काउ डंग कंपोस्ट डाल सकते हैं या लीफ कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, जो भी आपके पास है उसका आप यूज कर सकते हैं। tecoma plant फुल सन में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अच्छी फ्लावरिंग के लिए इस प्लांट को कम से कम पाँच छः घंटे की धूप की ज़रूरत होती है। अगर आप इस प्लांट को बालकनी में रखे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि इसे कम से कम तीन या चार घंटे की धूप मिले। कम धूप में इस प्लांट में बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, लेकिन फ्लावरिंग नहीं होती है। तो चलिए अब जानते हैं कि इस प्लांट का प्रोपगेशन कैसे होता है। इसको प्रोपगेट करने के लिए आप इसकी स्टेम कटिंग लें और इस बात का ध्यान रखें कि स्टेम कटिंग बहुत हार्ड ना हो और नहीं बहुत सॉफ्ट।
और किसी भी तरह के सॉइल में इसे लगा दें। शुरुआत में सॉइल हमेशा मॉइस्ट रखें। जैसे ही आपको लगे कि प्लांट में कटिंग में ग्रोथ शुरू हो गई है, तब आप वाटरिंग थोड़ा सा कम कर दें। स्प्रिंग सीजन और रेनी सीजन में इस कटिंग को हम बहुत आराम से ग्रो कर सकते हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको tecoma plant ग्रो करने में हेल्प करेगा। अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब भी करें। Thank you.